हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं हूँ साथी और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर किया है ट्राई कलर चपाती रेसिपी। कोई भी फूड कलर इधर मैं यूज़ नहीं किया, घर का सामान से बनाया और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी भी है ये। इस ट्राई कलर रोटी बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। पहले मैंने कुछ पालक की पत्ते लिया, उसी को अच्छे से धो के ब्लांच कर लिया, उसका स्टीम पोर्शन हटा दिया और उसके बाद उसका एक मिक्सर ग्राइंडर में पेस्ट कर लिया। इधर गाजर को भी ग्रेट करके थोड़ी सी पानी मिला के पेस्ट बना लिया। अभी मैं मेरे ज़रूरत के हिसाब से गेहूं का आटा ले लिया, उसमें थोड़ी सी नमक, थोड़ी सी शक्कर और उसी के साथ साथ थोड़ी सी Cooking oil डाल के अच्छे से हाथों के हेल्प से मिला लेंगे। अच्छे से सब कुछ मिलाने के बाद आटे को तीनों पोर्शन में डिवाइड कर लूँगी। क्योंकि मैं आज ट्राई कलर रोटी बनाऊंगी इसलिए तीनों पोर्शन में भाग कर लिया। अभी मैं दूसरे प्लेट में एक पोर्शन गेहूं का आटा लेके उसके साथ गाजर का प्यूरी मिला के एक डो बना लूँगी। इधर ख्याल रखना है कि प्यूरी में बहुत पानी रहता है तो कोई भी एक्स्ट्रा पानी लेने का ज़रूरत नहीं है और बहुत सारे प्यूरी एक साथ डालना नहीं है। थोड़ी थोड़ी मात्रा में गाजर का प्यूरी लेके पहले अच्छे से डो को लगाना है, एक टाइट डो बनाना है, नहीं तो सब्जी जो रहता है उसके अंदर बहुत ही पानी रहता है तो ज़्यादा पानी से आपका जो डो होगा वो बहुत गीला हो जाएगा। इसलिए थोड़ी थोड़ी मात्रा में प्यूरी डाल के एक टाइट सा डो बनाना है और हाथ में थोड़ा लग जाएगा ये जो डो, इसीलिए थोड़ी सी आटा हाथ में अच्छे से रब करके इसका स्मूथ कर लेना है डो को, ऐसे जैसे मैंने वीडियो में दिखाया। इसी प्रकार पालक प्यूरी से मैं ग्रीन डो बना लूँगी और उसी के टाइम ही थोड़ी थोड़ी प्यूरी डालना है और एक स्मूथ डो बनाना है ऐसे। और इस डो पे कोई भी पानी यूज करने की ज़रूरत नहीं है। वो जो पालक का प्यूरी और गाजर का प्यूरी होता है उसमें बहुत ही पानी रहता है। थोड़ी टाइम लेके अच्छे से मैं तीनों डो लगा लिया, जहाँ एक पालक का, एक गाजर का और एक नॉर्मल आटा के डो है। नॉर्मल चपाती बनाने के टाइम जो नॉर्मल गेहूं का आटा यूज करता है और उसी से जो डो होता है एक बना लिया और ये जो तीनों डो रेडी हो गया। अभी मैंने इसका पेड़े निकाल लिया। देखिए तीनों कलर कितना सुंदर लग रहा है, है ना। आज मैंने ट्राई कलर रोटी बनाऊंगी इसलिए मैंने तीनों कलर को एक के साथ एक ऐसे स्टिक कर दूंगी ऊपर साइड से। पहले पेड़े को आटे से डस्ट नहीं करने का, नहीं तो एक के साथ एक स्टिक नहीं होगा, एक ख्याल रखना ज़रूरी है बहुत। इसलिए मैंने पहले तीनों को एक के साथ एक अच्छे से लगा दिया, उसी के बाद गेहूं का आटे से डस्ट कर लिया। और अभी मैं इसका रोटी बेल लूँगी, जैसे हम लोग चपाती और रोटी बेलते हैं ऐसे ही। सच बोलूँ तो मैं इंडिपेंडेंस डे के लिए ये बनाया था, तो ये एक बहुत ही फ़ायदेमंद चपाती बन जाएगा हमारे लिए, बच्चों के लिए खासकर। तो ऐसे रेगुलर बेसिस पे आप चाहे तो गाजर का रोटी एक दिन बना लिया, एक दिन पालक पत्ते से एक दिन रोटी बना लिया, एक दिन गेहूँ का बना लिया, एक दिन बीट को ग्रेट करके उसका प्यूरी बना के उसी से एक दिन रोटी, चपाती और पूरी जो भी आपका पसंद है, पराठा जो भी आपका पसंद है वो बना लिया तो आपका फैमिली के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो जाएगा। स्पेशली बच्चों लोग बहुत सब्ज़ी नहीं खाते हैं तो सब्ज़ी हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है तो इसलिए आप ऐसे बच्चों को सब्ज़ी खिला सकते हैं और ऐसे रोटी बनाएँगे तो बच्चों लोग बहुत ही मतलब एक्साइटमेंट फील करेगा, उसके अंदर एक कलर का बहुत अट्रैक्ट रहता है बच्चों के लिए तो वो लोग ये भी खाओ, खा भी लेंगे। तो मैंने एक पहले बना के देखा है आप लोगों के साथ एक पता का शेप का मतलब रेक्टेंगल शेप का, अभी मैं बनाऊँगी सर्कल शेप का। आपका जो भी कलर पसंद आए, जो भी शेप पसंद आए, आप उसी हिसाब से बना सकते हैं। रेड, वाइट, ग्रीन, सैफरॉन आपका पसंद का रोटी बनाएँ हफ्तों में एक एक दिन और एंजॉय करिए फैमिली के साथ। सब्जी से बना हुआ रोटी फ़ायदेमंद होने के साथ साथ बहुत ही सॉफ्ट होता है, हम लोगों के शरीर के लिए बहुत ही मतलब लाइट होता है। जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं तो वो ये सब्जी का रोटी खा सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है क्योंकि पूरे के पूरे गेहूं का आटा एक लेची में जो मतलब एक पेड़े में जो लगता है उसी से हाफ हो जाता है, हाफ गेहूं का आटा और हाफ सब्जी मिलता है, तो वो हमारा हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो ये जो देखिए एक बड़ा बोल के हेल्प से मैं इधर एक सर्कल रोटी बना लिया, कितना अच्छा देख रहा है ना। पहले तवा को अच्छे से गर्म करके उसका फ्लेम लो कर देना है। उसी के बाद तवा अच्छे से गर्म है, लो हीट पे मैं चपाती को दोनों साइड से सेक लूँगी। चपाती अच्छे से सेक लिया है मैंने, देखिए थोड़ा थोड़ा गोल्डन ब्राउन स्पॉट आ गया। तो अभी मैंने इसके ऊपर देसी गावा घी होता है ना जो घर पे बनता है, वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, तो उसको मैं थोड़ी सी अमाउंट में लेके चपाती के ऊपर स्प्रेड कर लूँगी। पालक के पत्ते आयरन में रिच होता है, जो कैरेट मिलता है उसमें बहुत सारे विटामिन ए रहता है जो कि ना फैट सॉल्युबल, इसलिए थोड़ी सी मात्रा में देसी गावा घी यूज करने से विटामिन ए हमारा शरीर में अच्छे से एब्जॉर्ब होगा। इसलिए गाजर का ट्रेडिशनल रेसिपी जैसे गाजर का हलवा में थोड़ी सी मात्रा में देसी गावा घी का यूज होता ही है। अभी सर्कल जो रोटी होता है उसको भी अच्छे से सेक लिया, दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन स्पॉट आ गया और अभी थोड़ी सी देसी गावा घी इसके ऊपर भी मैं स्प्रेड कर लूँगी। और एक इंपॉर्टेंट बात, जो हम लोग कुकवेयर यूज करते हैं वो बच्चों के लिए स्पेशली कास्ट आयरन का कुकवेयर बहुत ही अच्छा होता है, सब लोगों के लिए अच्छा है।
तो इसलिए पॉसिबल हो तो प्लीज़ कास्ट आयरन का कढ़ाई यूज करें, वो हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अभी गर्मा गर्म ये रोटी सर्व करना है आपकी पसंद की कोई भी सब्जी के साथ। मैंने पहले ही बोला कि मैं इंडिपेंडेंस डे के लिए ये सब कुछ बनाया और उसी का ट्राई कलर थीम था, तो मैंने इधर फ्राइड राइस भी थोड़ा बना लिया। इधर एक पनीर का निरामिष सब्जी था, उसी के ऊपर थोड़ी सी सलाद स्प्रेड कर दिया। पानी में थोड़ी सी गाजर का प्यूरी, थोड़ी सी पालक का प्यूरी और दूध डाल के मैंने कैंडल का भी जला दिया। प्लीज़ कमेंट करके बताइए आज का डेकोरेशन कैसा लगा आप लोगों को।